नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल NEXT9SPIRITUAL में और मैं हूं आपके साथ श्रुति। कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की ekadashi को देवउठनी एकादशी कहा जाता है। इस बार देवउठनी एकादशी बुधवार 25 नवंबर को है। हिंदू धर्म की मान्यताओं के अनुसार bhagwan vishnu आषाढ़ शुक्ल ekadashi को 4 माह के लिए सो जाते हैं और कार्तिक शुक्ल ekadashi को जागते हैं। देवउठनी एकादशी के दिन चतुर्मास का अंत हो जाता है और शादी विवाह के काज शुरू हो जाते हैं। अगले दिन शालिग्राम तुलसी विवाह। जी हाँ, बता दें आपको कि स्कंद पुराण के कार्तिक महात्म्य में भगवान शालिग्राम की स्तुति की गई है और कहा गया है कि इसके दर्शन से समस्त तीर्थों का फल प्राप्त होता है। प्रतिवर्ष कार्तिक मास की द्वादशी को महिलाएं प्रतीक स्वरूप तुलसी और भगवान शालिग्राम का विवाह करवाती हैं। इस वर्ष गुरुवार 26 नवंबर को शालिग्राम और तुलसी का विवाह होगा। उसके बाद ही हिंदू धर्म के अनुयायी विवाह आदि शुभ कार्य प्रारंभ करते हैं। चलिए बताते हैं कि क्यों bhagwan vishnu ने किया था तुलसी से विवाह। शंखचूड़ नामक दैत्य की पत्नी वृंदा अत्यंत सती थी। बिना उसके सतीत्व को भंग किए शंखचूड़ को परास्त कर पाना असंभव था। श्रीहरि ने छल से रूप बदलकर वृंदा का सतीत्व भंग कर दिया और तब जाकर शिव ने शंखचूड़ का वध किया। वृंदा ने इस छल के लिए श्रीहरि को शिला रूप में परिवर्तित हो जाने का शाप दिया। श्रीहरि तब से शिला रूप में भी रहते हैं और उन्हें शालिग्राम कहा जाता है। इन्हीं वृंदा ने अगले जन्म में तुलसी के रूप में पुनः जन्म लिया था। श्रीहरि ने वृंदा को आशीर्वाद दिया था कि बिना तुलसी दल के कभी उनकी पूजा संपूर्ण ही नहीं होगी। जिस प्रकार भगवान शिव के विग्रह के रूप में शिवलिंग की पूजा की जाती है, उसी प्रकार bhagwan vishnu के विग्रह के रूप में शालिग्राम की पूजा की जाती है। शालिग्राम एक गोल काले रंग का पत्थर है जो नेपाल के गंडकी नदी के तल में पाया जाता है। इसमें एक छिद्र होता है और पत्थर के अंदर शंख, चक्र, गदा या पद्म खुदे होते हैं। शालिग्राम की पूजा का महत्व बताते हैं। चलिए, श्रीमद् देवी भागवत के अनुसार जो व्यक्ति कार्तिक महीने में bhagwan vishnu को तुलसी पत्र अर्पण करता है, 10,000 गायों के दान का फल निश्चित रूप से प्राप्त करता है।
वैसे भी नित्य शालिग्राम का पूजन भाग्य और जीवन बदल देता है। शालिग्राम का विधि पूर्वक पूजन करने से किसी भी प्रकार की व्याधि और ग्रह बाधा परेशान नहीं करती है। शालिग्राम जिस भी घर में तुलसी दल, शंख और शिवलिंग के साथ रहता है, वहां पर संपन्नता रहती ही है। ये जानकारी वेबसाइट्स और अन्य जगहों से प्राप्त हुई है। इस जानकारी पर आपकी क्या राय है और आपको ये जानकारी कैसी लगी, आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर ज़रूर बताएं। बाकी तमाम जानकारी के लिए बने रहिए हमारे साथ और अगर ये जानकारी आपको पसंद आई हो तो इस जानकारी को ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें, लाइक करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें और देखते रहिए NEXT9SPIRITUAL। नमस्कार।